अध्याय तेरह प्रकाश परावर्तन एवं अपवर्तन गोली सतह से Light, Reflection and Refraction at Spherical Surfaces पिछले अध्याय में हमने सम्तल सतह से परावर्तन के नियमों के बारे में जाना हमने सम्तल सतह द्वारा अपवर्तन की प्रक्रिया को भी कई क्रिया कलापों द्वारा समझा क्या गोली सतहों पर भी परावर्तन व अपवर्तन के वही नियम लागू होते हैं इस प्रश्न का उत्तर हम इस अध्याय में समझने का प्रयास करेंगे साथ ही हम गोली दरपड़ों व लेंसों के अनुप्रयोगों को भी जानेंगे 13.1 गोली दरपड कक्षा साथ में आपने पढ़ा था कि किस प्रकार काज के खोकले गोले की बाहरी अथ्वा भीतरी सतह को पॉलिश करके गोली दरपड बनाया जा सकता है गोले की बीतरी सतह अवतल तथा बाहरी सतह उत्तल कहलाती है यदि अवतल सतह परावर्तक हो अर्थात बीतरी सतह परावर्तक हो तो गोली दरपड को अवतल दरपड कॉनकेव मिरर कहा जाता है परन्तु यदि बाहरी अथ्वा उत्तल सता परावर्तक हो तो ऐसे गोली दर्पन को उत्तल दर्पन, कॉन्वेक्स मिरर कहा जाता है चित्र एक गोली दर्पन का निर्माण क्रिया कलाप एक स्टेनलेस इसपात की एक चमकदार कर्चुल लीजिए कर्चुल के बाहरी प्रिष्ट को अपने चहरे के पास लाईए तथा इसमें देखिए क्या आप इसमें अपना प्रतिविम देख सकते हैं? आपने जैसा प्रतिविम सम्तल दर्पन में देखा था क्या यह प्रतिविम उससे भिन है? क्या यह प्रतिविम सीधा है क्या इसका साइस वस्तू के साइस के समान है अथवा छोटा है या बड़ा है अब कर्चुल के भीत्री प्रिष्ट का उपयोग करके अपना प्रतिविम देखिए हो सकता है इस बार आपको अपना प्रतिबिम सीधा तथा बड़ा दिखाई दे यदि आप अपने चहरे से करचुल की दूरी बढ़ाएं तो संभाव है कि आप अपना उल्टा प्रतिबिम देख पाएं अपने चेहरे के स्थान पर आप अपने पेन अथ्वा पेंसिल के प्रतिबिम की भी तुलना कर सकते हैं कर्चुल का वक्र चमकदार प्रिष्ट एक दर्पन की भाती कारे करता है गोली दर्पन वक्रित दर्पन का एक सामान्य उधारन है इसी प्रकार अपने आसपास अन्य चमकदार वक्री सतहों पर बन रहे अपने प्रतिबिम का अवलोकन करें